आप झूठ बोल रहे थे, फिर आप gunjan seth को गाली दे रहे थे, उसे गद्दार कह रहे थे।
उस वो एक
अब आपने MIM छोड़कर NCP में शामिल हुए, तो अब आप क्या हैं?
मुझे Mumbra में सेना और बीजेपी नहीं चाहिए, मैं उनके नफरत करता हूँ।
पहले तो आप बोल रहे थे मुझे NCP नहीं चाहिए, तो जिस विकास को आपने झूठ बताया है उस विकास को अब क्या बताओगे?
मैंने आपको पहले भी कहा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं आपको
आमदार ने काम नहीं किया, आमदार ने काम नहीं किया, अब आप NCP में आ गए तो बोल रहे काम किया। झूठे विकास का जो है दावा किया कि ये झूठा विकास है, तो अब आप NCP में शामिल हो गए हैं, तो अब आप इस विकास को क्या बताएंगे? मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. Mumbra में विधानसभा चुनाव का घमासान मचा हुआ है और ऐसे में MIM के जो उम्मीदवार थे गुंजन, वो अपना नामांकन वापस लिए और उसके बाद फरार हो गए। लेकिन उसके बाद MIM के जो कार्यकर्ता हैं उनमें काफ़ी हलचल मची हुई थी। लेकिन वहीं MIM के जो ब्लॉक प्रेसिडेंट थे ayaz bablu, उन्होंने भी जो है MIM पार्टी छोड़ दी है और NCP में शामिल हो गए हैं। अब कहीं ना कहीं जो MIM के तमाम मुद्दे थे Mumbra शहर के, जिसको लेकर वो NCP पर निशाना साधा करते थे, ऐसे में अब जो निशाना साधते थे वो लोग खुद NCP में शामिल हो रहे हैं। हमारे साथ मौजूद है ayaz bablu, हम उन्हीं से बात करते हैं। आप लोग जिस तरह से NCP पर निशाना साधा करते थे, चाहे वो कब्रिस्तान का मुद्दा हो, चाहे वो स्लाटर हाउस हो, चाहे वो गर्ल हॉस्टल हो, ये सब मुद्दों पर लेकर आप लोग NCP पर निशाना साधते थे, लेकिन अब आप खुद NCP में शामिल हो गए हैं।
देखिए, पिछला जो दौर, जो पिछला एक महीना पंद्रह दिन जो सियासत, सियासी जो एक माहौल जो Mumbra कौसा से गुजरा है, वो बहुत ही महाराष्ट्र की राजनीति में एक अपना मकाम रखता है। और जिस हिसाब की सियासत Mumbra कौसा में की गई है और जिस हिसाब की सियासत हमने Mumbra कौसा में की है एक विपक्ष के तौर पर, तो हमने हमेशा ये उम्मीद और ये रखा था कि Mumbra शहर में हमारा विपक्ष जो हो वो काम कराने वाला हो। तो हमने जितना विपक्ष में रहकर रोल निभाया वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए था कि Mumbra कौसा में जो काम पर डिले किया जा रहा है और Mumbra कौसा में जो काम रुके हुए हैं वो जल्द से जल्द उसकी सुविधा Mumbra कौसा के ताल्लुक से Mumbra कौसा की आवाम को मिल जाए, MIM के ताल्लुक से Mumbra कौसा की आवाम को मिल जाए। देखिए, अभी यहाँ पर जो तीन पार्टियों में पहले लड़ाई थी, सेना, NCP और MIM में, ये तीन पार्टियों में लड़ाई थी। लेकिन जिस हिसाब से MIM के फैसले हुए, जिस हिसाब से हमारा विरोध रहा, आम कार्यकर्ता का विरोध, विरोध रहा, पार्टी के पोस्ट होल्डर्स का विरोध रहा और पार्टी के आला कमानों ने पार्टी के लोगों से ना पूछा ना कुछ किया और अपना फैसला हम पर लाकर थोप दिया। उस फैसले को भी हमने एक्सेप्ट करा, कर किसी हद तक हमने उस फैसले को भी एक्सेप्ट करा। लेकिन आखिरकार क्या हुआ कि कैंडिडेट ही भाग गया। उन्होंने ऐसा कैंडिडेट हमारे पर लाकर थोप दिया कि जो कैंडिडेट ही मामला नहीं था। यानी ये इसका मकसद ऐसा था कि कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ इसमें लगता है कुछ ना कुछ तो भी गोलमाल है जो इस तरीके से हमें कैंडिडेट दिया गया। देखिए, हर पार्टी के अंदर होता है, चाहे वो NCP हो, सेना हो, बीजेपी हो।
नहीं, गोलमाल है तो कौन गोलमाल किया ये?
इसका फैसला आपको जल्द पता चल जाएगा। जल्दी जल्दी इसके सारे बातें आपके सामने खुलकर आ जाएंगे। जैसे जैसे इलेक्शन का दौर नजदीक आता जाएगा, वोटिंग का, तो पता चल जाएगा।
नहीं, बातें ये भी सामने आ रही हैं, ये भी बातें सामने आ रही हैं कि आप शुरू से MIM में ब्लॉक प्रेसिडेंट थे, MIM पार्टी में थे, लेकिन ये भी आपके ऊपर आरोप लग रहा है कि आप MIM में रहते हुए लेकिन अंदर की MIM पार्टी की जो जानकारी रहती थी उसे आप NCP तक पहुंचाया करते थे।
देखिए कैसा है कि जब MIM Mumbra कौसा में आई है तब से लेके अब तक अकबर साहब का जो सबसे पहला जल, जलसा था और चौदह दो हज़ार चौदह में, उस जलसे के बाद से लेके अब तक कंटिन्यूसली मैं MIM ने बना रहा। किसी के बोलने नहीं बोलने से मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। लोग, जब मैं MIM में था, मैंने हमेशा MIM को बढ़ाने की कोशिश की, किसी शख्स को बढ़ाने की कोशिश नहीं की। MIM के सदर असदुद्दीन साहब ने जब भी जो फैसला जिसके नाम पर दिया, मैं हमेशा उसके फैसले पर गया। जिनको उन्होंने अध्यक्ष बनाया मैं उसके साथ में रहा, क्योंकि उनका फैसला था, उनके फैसले को मान के चलना हमारा काम काम है, हर कार्यकर्ता का काम है। उनके फैसलों को हम डबल क्रॉस नहीं कर सकते, इसलिए मैंने हमेशा उनके फैसले की इज्जत की और उनके फैसले के तहत ही चला। भले सदर ने काम किया हो ना किया हो, उन्होंने फैसला दिया, उनके फैसले को हमने माना और उनके फैसले के तहत चला। लेकिन अब जो उनका फैसला आया है, जो फैसला उन्होंने हम पर थोपा, देखिए जो कैंडिडेट उन्होंने दिया उसकी इतनी मुखालिफत हुई, दूसरी पार्टी के अंदर भी उनके कैंडिडेट की मुखालिफत हुई। जैसे आप देख सकते हैं हमारे बाजू की कॉन्स्टिट्यूएंसी है सुभाष भोयर की, वहां पर सुभाष भोयर के नाम पर उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इतना इतना उन पर विरोध जताया है, उनकी पार्टी ने उनकी टिकट काट दी।
आप
उनकी पार्टी एक आमदार के होते हुए उनके कार्यकर्ताओं की इज्जत थी। इस पार्टी के अंदर कार्यकर्ताओं की ऐसी मुझे नहीं दिख रहा था कि कहाँ कोई इज्जत थी। हमने अपना बखूबी पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट दिया पार्टी के लिए, लेकिन हमें कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि पार्टी ने हमारे साथ में सही नहीं किया।
अयाज भाई, आपने MIM पार्टी को क्यों छोड़ा? क्या इसे आपके ऊपर किसी तरह का दबाव था, प्रेशर था, या इसकी कोई और वजह थी?
देखिए, दबाव में, प्रेशर में तो मैंने आज तक कभी किसी के लिए भी काम नहीं किया, वो MIM पार्टी हो या इससे पहले मैंने जब NCP में था तब की पार्टी हो। मैंने NCP छोड़ा इसलिए था कि मुझ पर NCP में मतलब दबाव था। मुझे NCP जब मैंने छोड़ा था ना, तब NCP में मुझे कुछ तरीके से मेरे साथ में हादसा हुआ था, इसलिए मैंने NCP को छोड़ दिया था। मैंने अपने कोई जाति मफाद से NCP नहीं छोड़ा था। NCP मुझे उस टाइम भी बहुत फायदा था, मैंने NCP छोड़ दिया। मैंने अपने मफाद के हिसाब से कभी काम नहीं किया। मुझे इससे पहले भी NCP में और अभी भी सेना में बहुत सारे ऑफर थे, लेकिन मुझे सेना के लिए काम करना ही नहीं था कि
कल तक आप MIM के साथ थे तो gunjan seth को गाली दे रहे थे, उसे गद्दार कह रहे थे, लेकिन अब आप MIM छोड़कर NCP में शामिल हो गए हैं, तो ऐसे में अब आप क्या हैं?
देखिए, मैं गुंजन को कल भी गाली दे रहा था तो मैं गुंजन को आज भी गाली दूंगा। अगर आप मुझे उसके बारे में अगर कुछ पूछेंगे तो मैं उसको आज भी गाली दूंगा।
नहीं नहीं, आप gunjan seth को गाली दे रहे थे, उसे गद्दार कह रहे थे, अब आपने MIM छोड़कर NCP में शामिल हुए हैं, तो अब आप क्या हैं?
उस वो एक देखिए, मैंने NCP को ज्वाइन किया इसलिए ज्वाइन किया कि मुझे सेना Mumbra में नहीं चाहिए।
नहीं नहीं, आप क्या हैं वो मुझे बताइए।
क्या है का मतलब क्या?
अगर MIM जो उम्मीदवार थे गुंजन, उन्होंने MIM के साथ गद्दारी की है और आपने भी MIM छोड़कर NCP में शामिल हुए हैं, तो फिर आप क्या हैं?
देखिए, वो अभी लोग क्या कहेंगे मुझे उससे कुछ लेना देना नहीं है। मैं एक पार्टी का हमेशा अच्छा और वेलफेयर कार्यकर्ता बन के उसके लिए काम किया हूँ। लोग क्या बोलेंगे मुझे इससे कुछ लेना देना नहीं है। कल भी मैं जब पार्टी में था, मैंने आपको पहले ही बताया, तो लोग मेरे पीठ पीछे मेरी बुराइयां करते थे और आज लोग मुझे खुल के सामने से बुराई करेंगे। तो मेरे लिए स्थिति तो सेम ही है, जो पहले थी आज भी वही होने वाली है। कुछ मेरे अच्छे दोस्त, कुछ मेरे अच्छे साथी उसके अंदर हैं, लेकिन MIM में आज भी जो लोग काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उनके दिलों में ये एक चुभन और ये है, लेकिन कैसा है कि कुछ बातों की वजह से वो लोग अपना स्टैंड क्लियर नहीं कर पा रहे, लेकिन मैंने अपना स्टैंड क्लियर कर लिया।
आप MIM में थे तो आपने NCP के जो विकास हुआ है उस विकास को लेकर तमाम आपने सोशल मीडिया से लेकर हर जगह झूठे विकास का जो है दावा किया कि ये झूठा विकास है, हर चीज़ को झूठा विकास बताया। तो अब आप NCP में शामिल हो गए हैं, तो अब आप इस विकास को क्या बताएंगे?
देखिए, कैसा है कि जब हम विरोध में थे, विरोधी पक्ष थे, तो ये हमारा काम था कि एक आमदार को उसके काम को बताना, वो हमने अपना बखूबी एक काम किया।
तो यानी आप आप झूठ बोल रहे थे फिर?
झूठ नहीं, झूठ किस चीज का, झूठ किस चीज का है? सियासत करने जब बैठे हो तो उसमें झूठा और सच्चा क्या है? हमारा उन पे आरोप था कि वो काम नहीं कर रहे, तो हमने उनसे हमने उनसे अपने काम की जिम्मेदारी ली, उनसे अपना काम करा करा के लिया।
तो फिर यानी आप मान रहे हो कि आमदार ने विकास किया है?
अगर हमारा विरोध ना होता तो जहां कब्रिस्तान आया कम से कम वहां पर भी अपने कब्रिस्तान नहीं आया होता। स्लॉटर हाउस तो आप बात छोड़ ही दीजिए, आज जो कब्रिस्तान की शहर को जरूरत थी वो कब्रिस्तान भी नहीं आया होता। जिस दिन Mumbra में कब्रिस्तान मिला है उस दिन के बाद से आज तक मेरा कब्रिस्तान पर कभी विरोध नहीं रहा। जिस दिन तक कब्रिस्तान नहीं मिला उस दिन तक मैंने कब्रिस्तान के लिए पुरजोर विरोध किया है, और जिस दिन कब्रिस्तान Mumbra में आया उसके बाद से आप कब्रिस्तान की द-, 10 सितंबर की आई थिंक मेरे ख्याल से डेट है, उस डेट से लेकर आज तक की डेट निकाल के ले लीजिए।
नहीं, कब्रिस्तान के अलावा और भी जितने विकास हुए उसको आप लोगों ने सब बताया कि ये झूठा विकास है, ऐसा कुछ शहर में हुआ नहीं, और आप अभी बोल रहे हैं मैंने राजनीति के तौर पे इस्तेमाल किया।
नहीं नहीं, मैंने ये कहा, कहा कि राजनीति के तौर पर इस्तेमाल किया, मैंने आपसे ये कहा कि ये राजनीति है।
आप इस बात को मानते हैं कि आमदार ने विकास किया?
हम विरोधी पक्ष के हिसाब से काम कर रहे थे, आमदार से हमारी कोशिश जितनी हुई हमने उनसे अपना शहर के ताल्लुक से अपना, आज मैं उनकी पार्टी में आया हूं तो भी मैं आपके माध्यम से
आज उनके पार्टी में आप आए तो उस विकास को अब लोगों के बीच में जाकर क्या बताएंगे? चुनाव प्रचार करेंगे ना आप NCP के लिए, तो सड़कों पर उतरेंगे तो जिस विकास को आपने झूठ बताया है उस विकास को आप क्या बताओगे?
देखिए ना, मैं आपको वही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। नहीं, हमने विकास को झूठ नहीं बताया, विकास नहीं हुआ बताया, हमने विकास को झूठ नहीं बताया, हमने विकास नहीं हुआ। और इंशाल्लाह इस पार्टी में मैं आया हूं तो आज भी मैं आपके माध्यम से NCP पार्टी और NCP पार्टी के हमारे आमदार साहब को ये बोलूंगा कि आपकी पार्टी में मैं आया हूं, मेरी बात आप सुन लीजिए।
ठीक है, आप कह रहे हैं विकास नहीं हुआ, क्या क्या विकास नहीं हुआ है वो बताइए।
जो विकास नहीं हुआ था हमने बताया, जैसे हमारे प्रॉब्लम शहर के अंदर प्रॉब्लम थी, लाइट की प्रॉब्लम थी जो सॉल्व होने आई है, ये हमारा काम है, ये, ये सुनिए बात को, ये हमारा काम है।
लाइट की प्रॉब्लम सॉल्व होने आई है, मतलब किस तरह से सॉल्व होगी?
होगी लाइट के प्रॉब्लम तो सॉल्व होने आई है। जिस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर काम हुआ है वो हमारे विरोध में रहते हुआ था, उन्होंने काम करके दिया शहर के लिए, हमने विरोध जताया, उन्होंने काम करके दिया।
हमने विरोध जताया उन्होंने काम करके दिया, लाइट पे हमने विरोध जताया उन्होंने काम करके दिया, पानी पे विरोध जताया उन्होंने काम करके दिया, रोड के लिए विरोध जताया उन्होंने काम करके दिया, कब्रिस्तान पे विरोध जताया आमदार ने काम करके दिया।
किसने काम किस काम करके दिया?
हाँ
पहले तो आप बोलते तो काम ही नहीं कर रहे हैं।
अरे भाई कुछ चीजें हैं हंड्रेड परसेंट उन्होंने की, मैं क्या कर रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट किया, हंड्रेड परसेंट नहीं किया, लेकिन जैसे जैसे वक्त निकल जाएगा वैसा तो होते जाएगा।
नहीं, आप लोग तो सोशल मीडिया पे 24 घंटा एक्टिव रहते थे, आमदार ने काम नहीं किया, आमदार ने काम नहीं किया।
देखिए मैंने आपको पहले भी कहा, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, मैं आपको अभी भी बोलूंगा, मैं अपनी बात पे अटल हूं।
अब आप NCP में आ गए तो बोल रहे काम किया।
मैं आपको बार बार ये कहूंगा कि हम एक विरोधी पक्ष के हिसाब से काम कर रहे थे, हमने अपने काम को शहर के ताल्लुक से जो होना चाहिए उस तरफ से अंजाम दिया। आज मैं उनके साथ में आया हूं तो आज भी मैं उनको यही बताऊंगा कि साहब जो काम रुके उसको जल्द से जल्द करवा के दो। मैं आज उनकी पार्टी में इसलिए गया हूं कि मुझे Mumbra में सेना और बीजेपी नहीं चाहिए।
पहले तो आप बोल रहे थे मुझे NCP नहीं चाहिए।
देखिए वो वक्त वक्त की बात होती है साहब, ये वक्त वक्त की बात होती है, हर टाइम का नजरिया अलग अलग बदलता चलता जाता है। कुछ वक्त पहले कुछ नजरिया था, इस वक्त कुछ नजरिया और आगे चल के कुछ नजरिया हो सकता है, समझे। पार्टियां जैसे जैसे काम करते जाती है, लोग उनसे वैसे वैसे जुड़ते जाते हैं, उनकी समझ को समझने जाते हैं, उनकी आइडियोलॉजी पर विश्वास करने जाते हैं।
अयाज भाई, जिस तरह से MIM पार्टी अपने तमाम मुद्दों को लेकर Mumbra शहर में उतरी थी, कौम को ये करेंगे, अपने कौम के लिए वो करेंगे, तो इस पर आप लोग MIM के साथ थे, लेकिन आज अचानक जो है इस तरह से जो है खबरें सामने आई कि आप जो है NCP में शामिल हो गए।
देखिए कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हमारे साथ में गलत हुआ है जो हम बहुत बुरा हमारे लिए था। हमारे पार्टी के लोगों से हमारा विरोध था कि इसको टिकट ना दें, ये ऑलरेडी बेकार इंसान है, जो भी इसने किया शहर के ताल्लुक से, उसने पार्टी के लोगों को धोखा दिया, पार्टी के कार्यकर्ताओं को धोखा दिया और शहर को धोखा दिया, तो ये बहुत ही बुरा था। और NCP ज्वाइन करने की वजह यह है कि मतलब देखो ये सियासत है, हम लोग जो काम कर रहे हैं ये अवाम के लिए काम कर रहे हैं और हर पार्टी की अपनी एक आइडियोलॉजी है काम करने की। कोई सेकुलरिज्म के नाम पे काम कर रहा है, कोई कौम के नाम पे काम कर रहा है, कोई जातिवाद के नाम पे काम कर रहा है। तो कहीं ना कहीं हमको बहुत बड़ा धक्का लगा है असद साहब की जो एक हम उनको फॉलो करते थे और उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया कि भाई हमने जिसको टिकट दिया, जिनको टिकट नहीं मिली तो जल दिल जलता है, एक हिसाब से उन्होंने कार्यकर्ताओं को टोन मारा है। तो वो बात मुझे बहुत ज़्यादा खली थी। आज मैं जिस वजह से मैंने अपना स्टेट में अपनी पार्टी छोड़कर आज मैं दूसरी पार्टी में जाना, तो मुझे बहुत कहीं ना कहीं मुझे बहुत तकलीफ हुई, बहुत दर्द हुआ उस चीज़ का जो उन्होंने जिस तरह से टोन मारा था कि भाई ए, जिसको टिकट नहीं मिले वो उसको दर्द होता है, तकलीफ होती है, तो हमने जिसको दिया है वो मजबूत है। आपको विरोध दिखा, आपको जब विरोध दिखा कि पार्टी के कार्यकर्ताओं पार्टी के लोगों ने विरोध जताया है तो आपको कैंडिडेट चेंज करना चाहिए था, आपको कैंडिडेट चेंज करना चाहिए था। इन्होंने कैंडिडेट चेंज नहीं किया तो हमने अपने, अगर उनको अपना फैसला लेने का हक है तो एक हिंदुस्तानी होने के नाते, एक मुसलमान होने के नाते, एक इंसान होने के नाते मुझे अपने फैसला लेने का हक है, तो मैंने अपना फैसला लिया।
अयाज भाई, आप NCP पार्टी में आए कि कौन है वो जो आपको NCP पार्टी में लेकर गया है?
देखिए, मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं शानू पठान, जो नगर सेवक हैं। उन्होंने बहुत टाइम से हमारी दोस्ती आ रही है और बहुत टाइम से वो मेरे पीछे मेहनत कर रहे थे, मुझे बता रहे थे, समझा रहे थे, बोल रहे थे। और शमीम भाई भी मुझे काफ़ी टाइम से मुझे बोले कि बेटा चल छोड़ दे, ख़त्म कर, हम लोग तो काम करते ही ना, तुम लोग के साथ में है ना, तू क्या करना चाहता है बोले हम लोग करके देंगे। तो मतलब बहुत टाइम से वो लोग पीछे पड़े थे। तो कल उन्होंने आमदार साहब को मेरे घर पर लेके आया रात में, अचानक से घर पे वो लोग आ गए। मेरे घर के नीचे पहुंचने के बाद मुझे फ़ोन किए कि भाई कहाँ है तू, तो बोला भाई मैं घर पे हूँ। तो अचानक मैं ऊपर चढ़े तो देख, मैं एकदम देख के शौक हो गया कि आमदार साहब मेरे घर पे आए। तो अब कोई एक मेहमान जब घर पर आता है तो भाई हमारा फ़र्ज़ बनता है कि उसका इस्तकबाल किया जाए। हमने बैठा, काफ़ी देर वो मेरे घर पर बैठे, एक घंटा डेढ़ घंटा बैठे। उन्होंने काफ़ी मुझे समझाया, काफ़ी मुझे कहा कि देखो इंशाल्लाह तुम लोग जैसा बोलोगे मैं वैसा करूंगा, मैं काम करने के लिए आया हूं, मैं काम करूंगा, तुम लोग जो बोलेंगे मैं वैसा करूंगा। मैं शहर का काम करना चाहता हूँ, मेरी नीयत वैसी नहीं जैसे मुझे बताया जाता है, जैसे लोग दूसरे बता रहे हैं। तो और जो हालात हाज़रा को देखते हुए मैंने अपना फैसला लिया और कल मैंने रात में NCP पार्टी ज्वाइन कर ली। तो।
तो ये थे ayaz bablu, जिन्होंने अब NCP पार्टी ज्वाइन कर ली है और इनका कहना है कि अगर asaduddin owaisi फैसला ले सकते हैं तो मैं भी एक इंसान हूं, मैं भी अपना फैसला ले सकता हूं कि मुझे कहां जाना है और किस पार्टी में रहना है। लेकिन फिलहाल कहीं ना कहीं Mumbra में जो MIM पार्टी है उसके उम्मीदवार को फरार होना, नामांकन वापस लेना, ऐसे में अब एक एक कर पार्टी से लोगों का निकलना और दूसरे पार्टी में शामिल होना, ये कहीं ना कहीं जो है अब MIM के लिए सबसे बड़ी खतरे की घंटी बन गई है। ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।